हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। GST में यहाँ पर एक नया जजमेंट आया है। ये जजमेंट जो है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का है। ये ऑल ओवर इंडिया Work करेगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्या इशू इन्वॉल्व था वो भी बात करेंगे यहाँ पर। उसके बाद जो है इसमें कितनी बड़ी रिलैक्सेशन यहाँ पर प्रोवाइड की गई है कि एक हैवी अमाउंट ऑफ पेनल्टी को यहाँ पर रिड्यूस करके हाफ कर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर 54 लाख की जो पेनल्टी थी उसको 50% रिड्यूस कर दिया गया है, 27 लाख की पेनल्टी। अमाउंट क्या इन्वॉल्व था और इसमें क्या गलती थी, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है फ्यूचर में, ध्यान रखना है। सबसे पहले मैं आपको चीज बता दूं कि जो एसएलपी फाइल की गई है उसको ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट किया है। उससे पहले जो है एक फाइनल जजमेंट की भी यहाँ पर बात की गई है। ऑर्डर पास जो कि किया गया था ऑनरेबल कलकत्ता हाई कोर्ट, उसके लिए भी यहाँ पर कि, अ, सर ये जो जजमेंट है उसमें रिलैक्सेशन प्रोवाइड की जाए। तो अब यहाँ पर जो है अलाउ की गई है, पार्सली अलाउ की गई है। अब पहला ब्रीफ फैक्ट समझिएगा क्या केस था। जो अपीलियंट है वो एक कंपनी है, वो बिजनेस करती है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन ड्रिलिंग का, जो कि ट्रेंचलेस मेथोडोलॉजी है फॉर अंडरग्राउंड यूटिलिटीज, जैसे ऑयल गैस कॉन्ट्रैक्टर का, और वो रजिस्टर्ड है वेस्ट बंगाल जीएसटी एक्ट में। ठीक है, और यहाँ पर एक सबसे बड़ा इशू क्या इन्वॉल्व है कि जो ये सामान है ये अब एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर ट्रांसपोर्ट कर रहे थे। यहाँ पर जो है दो स्टेट इन्वॉल्व हैं, एक तो यूपी और दूसरा जो है वेस्ट बंगाल। अब यहाँ पर क्या हुआ कि ये, जो है एक तरह से कॉन्ट्रैक्टर है, यहाँ पर गेल, गेल के कॉन्ट्रैक्टर हैं, उसके अलावा अदर्स जो है इनके पास जो पाइपलाइंस के काम है वो भी हैं। तो इन्होंने क्या है कि यहाँ पर ये Work एग्जीक्यूट कर रहे थे in the state of Uttar Pradesh और ये डिस्ट्रिक्ट। तो वहां से कोई सामान है वो एक पर्टिकुलर जो, अ, वैल्यू की एक तरह से देखा जाए तो काफी हैवी मशीनरी है, वो ये ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं। तो उस केस में क्या हुआ कि इन्होंने जो ईवे बिल बनाया, ध्यान से समझिएगा, और इसके लिए जो इन्होंने सर्विस ली थी वो एक फ्रेट सर्विस वाले हैं एचएफसी, ठीक है, तो इनसे इन्होंने सर्विस ली। अब जो ये मशीन है ये काफी बड़ी एक मशीन है, मतलब 68 टन की मशीन है। तो ये यूपी के एक यहाँ पर औरैया डिस्ट्रिक्ट से ट्रांसपोर्ट हो रही थी न्यू साइट पर, जो कि दुर्गापुर में है वेस्ट बंगाल में। तो ये एक तरह से कैपिटल गुड्स ट्रांसपोर्ट हो रहा है, सेक्शन 2 सबसेक्शन 9 के अंडर में कवर है, और ओनर यहाँ पर सेम है, मतलब अपने ही एक गुड्स को दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट कर रहे थे। उसके लिए इन्होंने ई वे बिल जनरेट किया। ई वे बिल जो था वो 38 मई का था और उसकी जो वैलिडिटी थी वो 9 जून को एक्सपायर हो रही थी। लेकिन एक्चुअल में जो ये गुड्स है, मतलब ये सामान है, हैवी मशीनरी है, ये 17 जून को पहुंचा और यहाँ पर ही सारा इशू इन्वॉल्व हो गया। अब इसमें क्या हुआ कि, अ, जो गवर्नमेंट अथॉरिटी है।
उन्होंने जो है ये मशीन डिटेन कर ली। अब यहाँ पर डिटेंशन में इन्होंने वेस्ट बंगाल में डिटेन कर ली और उसके बाद जो है यहाँ पर पेनल्टी ऑर्डर पास कर दिए। इन्होंने कहा कि इस पर जो है टैक्स भी भरना पड़ेगा आपको, तो 54 लाख समथिंग अमाउंट का यहाँ पर टैक्स लगाया गया और इतने ही अमाउंट की यहाँ पर पेनल्टी भी लगाई गई, ठीक है। और केवल और केवल पेनल्टी इसलिए लगाई गई कि आप जो है ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं एक ऐसे Documents पर जिसके जो कि ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका है। इसके रिगार्डिंग जो है इन्होंने अपील फाइल की, अपील में भी इन्होंने इनको रिलैक्सेशन प्रोवाइड नहीं की गई। और अब इसके बाद जो है इन्होंने टेन परसेंट की अमाउंट जमा की, उसके बाद इन्होंने अपील फाइल कर दी। अपील फाइल करने के बाद जो है यहाँ पर टेन परसेंट की जो है इन्होंने जमा कर दी। अब उसके बाद जो है DRC 7 इनको इशू कर दिया गया, इसमें डिमांड रेज की गई टैक्स की 54 लाख और 54 लाख की पेनल्टी यहाँ पर लगा दी। टोटल अमाउंट बना दिया वन करोड़ एट लाख, यहाँ पर इम्पोज कर दिया थर्टी फर्स्ट जुलाई 2019 को। अब इन्होंने जो है अथॉरिटी में जहाँ पर टेन परसेंट की अपील की थी, तो अपील भी इनके फेवर में नहीं आई और अपील में ऑर्डर पास हो गया। तो इन्होंने क्या किया कि एक कॉपी लगाई बैंक गारंटी की, जिसमें इन्होंने कहा कि सर अब हमारे पास अभी ये जो है पेमेंट करने के लिए इतना अमाउंट नहीं है, तो हम ये बैंक गारंटी लगा देते हैं, आप ये गुड्स को रिलीज कर दीजिए। यहाँ पर जो है बैंक गारंटी लगाई गई, बॉन्ड एग्जीक्यूट करके बैंक गारंटी लगा दी, लेकिन जो अपील है वो अभी तक डिसाइड नहीं हुई। Appeal was not decided and thus the appellant file writ petition honourable high court में रिट पिटीशन लगा दी इन्होंने। रिट पिटीशन जो है डिस्पोज कर दी गई ऑनरेबल हाई कोर्ट के द्वारा। उन्होंने डेट इसमें जो है डायरेक्शन दी, रिडायरेक्ट कर दिया अपीलेट अथॉरिटी को ये केस कि ये जो अपील है इसको जल्दी से जल्दी इस पे सुनवाई हो, ठीक है, एक डेट फिक्स कर दी। जब अपीलेंट जो है उन्होंने फिर से रिट पिटीशन फाइल की, उसमें प्रे की कि सर यहाँ पर जो है हमने बैंक गारंटी सबमिट कर दी है, लेकिन फिर भी जो है हमारे जो गुड्स है, मतलब जो मशीनरी है अभी उसको रिलीज नहीं किया जा रहा है ताकि उसका फर्दर दूसरी जगह पे यूज हो सके। Further as an interim measure it was prayed that the respondent be directed not to give effect and further effect to the order. ये जो ऑर्डर पास किया गया है उन्होंने कहा कि सर हम इसको जमा करा देंगे, लेकिन आप इसको जो है अभी रिलीज करवा दीजिए। The High Court, Honorable High Court direct the uh, goods may be released subject to the payment of entire amount of goods and, and, and जो जो पेनल्टी लगाई गई है, उन्होंने कहा कि पूरे के पूरे अमाउंट आप जब जमा करेंगे अथॉरिटी को, उसके साथ जो है आप जो है फिफ्टी परसेंट तक की जो पेनल्टी है वो आप पे कर दीजिए। तो यहाँ पर पेनल्टी रिड्यूस नहीं की थी। और यहाँ पर यह भी कहा गया है कि जो दस परसेंट आपने जमा किया उसको लेस करने के बाद, मतलब फिफ्टी फोर लाख में से ये अमाउंट लेस करने के बाद आप ये जमा करा दीजिए और जो पेनल्टी है फिफ्टी परसेंट उसकी जमा कर दीजिए। बाकी की जो पेमेंट, जो ट्वेंटी सेवन लाख की जो पेनल्टी है वो आप बाद में पे कर दीजिएगा, उसकी बैंक गारंटी यहाँ पर सबमिट कर दीजिए। और ये चीज फाइनल करते हुए, मतलब यहाँ पर जो है रिलीफ नहीं दी गई थी, बस इतना जरूर कहा गया है कि जो 50% पेनल्टी है वो अभी दे दीजिए, बाकी की 50% जो है बाद में दे दीजिए। इस तरह से रिट पिटीशन डिस्पोज कर दी गई। अब इस रिट पिटीशन के अगेंस्ट में, मतलब जो ऑनरेबल हाई कोर्ट का डिसीजन आया था उसके अगेंस्ट में फिर से यहाँ पर अपीलेंट ने जो है एसएलपी फाइल की और इसमें कहा कि सर यहाँ पर कोई भी टैक्स इवेजन वाला पॉइंट नहीं था, केवल ई वे बिल जो है वो वैलिड नहीं था। एक्चुअल फैक्ट तो ये है कि इसमें जो है टैक्स का भी इन्वॉल्वमेंट नहीं आता है, क्योंकि जब यहाँ पर एक यूनिट से दूसरे यूनिट में ट्रांस, अ, कोई गुड्स जो है, जो अपना ही गुड्स आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं तो उस केस में टैक्स की रिक्वायरमेंट भी नहीं आती है। लेकिन फिर भी यहाँ पर 10% जो है टैक्स जमा किया गया, अपील फाइल की गई और बाद में कहा गया है कि जो अमाउंट है वो बैंक गारंटी से जमा, मतलब बैंक गारंटी सबमिट कर दी गई कि हम इसको जमा कर देंगे। जो कंसाइनमेंट है वो अभी भी वहीं पर पड़ा हुआ है, मतलब जो पूरी की पूरी वैल्यू है मशीन वाली वो हो सकता है डैमेज भी हो जाए। यहाँ पर ये रिक्वेस्ट की गई। जो प्रॉपर्टी अपीलेंट की है और ये केवल ट्रांसपोर्ट हो रही थी यूपी से वेस्ट बंगाल में, there should not be any GST impose, तो इस पर जो है कोई भी जीएसटी इंपोज नहीं लगता। और जो ई वे बिल है वो जनरेट किया गया था लेकिन उसकी वैलिडिटी जो है वो खत्म हो गई थी और ये पेटिशनर के बियॉन्ड कंट्रोल था, ऐसा इसमें कहा गया है। Thus it was submitted that in such a background the appellant should not be saddled with huge financial consequences, inequitable, unjust, arbitrary, disproportionate. तो यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई कि सर ये जो अमाउंट है इसमें यहाँ पर रिलीफ प्रोवाइड की जाए, क्योंकि ये इंटर यूनिट ट्रांसफर है कैपिटल गुड्स का। Finally, the Learned Counsel submit that as notice has been issued on limited portion of quantum of penalty, the court may consider the circumstances under which the entire episode has happened. उन्होंने कहा कि हमने सब कुछ बता दिया है। अब यहाँ पर जो रेस्पोंडेंट यानी डिपार्टमेंट है उसका सबमिशन देखिए। उन्होंने कहा, मैं आपको सिंगल लाइन में बता देता हूँ, उन्होंने कहा कि जब गुड्स इंटर स्टेट मूवमेंट कर रहा था तो उस केस में जो है वो ई वे बिल वैलिड नहीं था, तो ये माना जाएगा कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। जहां पर जीएसटी की पेमेंट भी नहीं होनी है तब भी आपको ई वे बिल जो है वैलिड प्रोड्यूस करना है। In the same of which imposition of GST and the attendant penalty justified. तो इसीलिए एग्जेम्प्टेड जहां पर जीएसटी नहीं लगता है उस केस में भी अगर डॉक्यूमेंट वैलिड नहीं है, ई वे बिल वैलिड नहीं है, तो भी पेनल्टी लगाना और टैक्स लगाना जस्टिफाइड है। उस केस में टैक्स भी भरना पड़ेगा, पेनल्टी भरनी पड़ेगी। इसके बाद इन्होंने कहा कि अथॉरिटी ने अपनी पावर को एक्सरसाइज किया है प्रॉपरली, और यहाँ पर जो रेस्पोंडेंट यानी कि जो जीएसटी डिपार्टमेंट है उसने ये चीजें प्रॉपरली कंसीडर की है। ये जो कंसाइनमेंट है वो यूपी स्टेट से आ रहा था, वेस्ट बंगाल स्टेट में उसका ई वे बिल जनरेट किया गया था। ई वे बिल जो है वैलिड ही नहीं था। तो जिस दिन गुड्स आ रहा है, जिस दिन वो एक स्टेट से दूसरे बॉर्डर पर एंटर कर रहा है, उस दिन कोई वैलिडिटी नहीं थी, ठीक है। एक्स अगर यहाँ पर देखा जाए तो लगभग एक वीक से ज्यादा का टाइम था जबकि ई वे बिल एक्सपायर हो गया था। तो यहाँ पर जो एपिलेंट है वो जो लो है उसको इग्नोरेंट नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो गुड्स कैरेज कंपनी है उसकी लायबिलिटी बनती है, वो भी इग्नोरेंट नहीं हो सकती है। इतना ज्यादा इग्नोरेंस लो के अगेंस्ट में गलत है। उन्होंने फिर उसके बाद कहा कि सर जो ई वे बिल है, ई वे बिल की वैलिडिटी जब उन्होंने जनरेट किया था उसके बाद उसको वो नया भी जनरेट कर सकते थे और उसकी वैलिडिटी को एक्सटेंड भी कर सकते थे कि क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से वो टाइमली नहीं पहुंच पा रहा था। तो यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि जो यहाँ पर एपिलेंट है यानी कि जो पेटिशनर है और जो एचएफसी मतलब जो गुड्स कैरेज कंपनी है, वो दोनों ही जो है उनकी रिक्वेस्ट जो है वो बोनाफाइड जेन्युइन नहीं है, क्योंकि उन्होंने इग्नोर किया है लॉ की कंडीशन को। और यहाँ पर यह भी चीज लिखी गई है कि सर मोस्टली केस में इग्नोरेंस ऑफ लॉ अलाउड नहीं किया जाना चाहिए। टैक्सेशन के मैटर में अगर हम टाइम लिमिट को ही कंसिडर नहीं करेंगे तो टाइमली जो है वो कंप्लायंस कैसे होगा और अथॉरिटी उस कंप्लायंस को टाइमली कैसे करवा पाएंगी। बस यहाँ पर इन्होंने इतना कहा कि वो फ्रेश ई वे बिल भी जनरेट कर सकते थे जो कि उन्होंने नहीं किया, और वैलिडिटी भी एक्सटेंड कर सकते थे जो कि उन्होंने नहीं की। अब यहाँ पर पेनल्टी जो लगाई गई है, उन्होंने कहा कि सर ये लो के अकाउंटिंग लगाई गई है, टैक्स भी बनता है, पेनल्टी भी बनता है, और यहाँ पर कोई भी ऐसी छूट नहीं देनी चाहिए जिससे कि जो है आगे चलकर ये प्रैक्टिस आगे फॉलो हो, ठीक है। अब यहाँ पर डायरेक्शन समझ लीजिए जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या डायरेक्शन दिया है। उन्होंने कहा कि दोनों साइड की बात सुनने के बाद ये चीज बिल्कुल कंफर्म हो रही है कि यहाँ पर जो है जो पेटिशनर है वो अपनी लायबिलिटी से बच नहीं सकते हैं, उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो फ्रेश ई वे बिल जनरेट करते, ठीक है। बट फिर भी यहाँ पर ये चीज उन्होंने कंसीडर की कि ठीक है सामान जा रहा था और सामान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ही जा रहा है, ये गुड्स जो है वो सोल्ड मतलब यहाँ पर सेल आउट करने के लिए नहीं है, ये उनके खुद के यूज के लिए ही है। और यहाँ पर जो पेनल्टी लगाई गई है, जो टैक्स की अमाउंट है, उन्होंने कहा कि जो टैक्स की अमाउंट है वो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन जो पेनल्टी लगाई गई है हम उसको यहाँ पर रिड्यूस कर रहे हैं फिफ्टी परसेंट, ठीक है। उन्होंने कहा कि जस्टिस को यहाँ पर ध्यान में रखते हुए कि इतनी हैवी पेनल्टी लगा लगा दी गई है, आप यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सर ये जो पेनल्टी है इसको जो है कम कर दिया जाए, टैक्स को कम कर दिया जाए, तो टैक्स जो है वो एज it is रहेगा, टैक्स में कोई भी छूट नहीं मिलेगी, बट लेकिन जो पेनल्टी है वो फिफ्टी परसेंट रिड्यूस करके अब यहाँ पर जो वन करोड़ वन करोड़ एट लाख की अमाउंट थी उसको यहाँ पर एट्टी वन लाख रुपीज किया गया।
मतलब अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो एक तरह से पार्सली अलाउड करते हुए पेनल्टी को कम कर दिया गया है, बट लेकिन 27 लाख की अमाउंट भी काफी बड़ी अमाउंट होती है। और यहाँ पर यह कहा गया कि ठीक है, आपको टाइम दिया जाता है, एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट यहाँ पर दे दी गई है twenty ninth of Feb two thousand twenty four तक की, कि आप ये जो है अमाउंट डिपॉजिट करवा दीजिए। उसके बाद जो आपका गुड्स है, व्हीकल है और जो आपका कंसाइनमेंट है वो पूरा का पूरा जो है वो रिलीज होगा, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने इसको जो अपील है इसको एक्सेप्ट कर लिया और ऑर्डर जो है वो पास कर दिया। और अगर हम यहाँ पर देखें तो 27 लाख के अमाउंट को काफी बड़ी रिलैक्सेशन में कन्वर्ट कर दिया गया कि अगर यहाँ पर 54 का टैक्स और 54 की पेनल्टी लगती तो पूरा का पूरा अमाउंट ही जो कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कंफर्म कर दिया था उसी को यहाँ पर रिड्यूस कर दिया गया है। तो अब ये यहाँ पर ये एज it is चलेगा। अब यहाँ पर एक चीज आपको कंफर्म हो गई है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है इसमें आगे चलकर डिपार्टमेंट इस वाले डिसीजन को यूज करेंगे और टैक्स तो लगेगा ही लगेगा, पेनल्टी बस यहाँ पर 50% लग सकती है। तो आपको यहाँ पर मोर विजिलेंट होना है। जो ई वे बिल के कंप्लायंस है, ई इनवॉइस के कंप्लायंस है, उनको प्रॉपर करना है। जहां पर जीएसटी एग्जेम्पशन है वहां पर भी आपको इसी ध्यान रखनी है, क्योंकि अब आगे चलकर जीएसटी डिपार्टमेंट इस वाले जजमेंट को यूज करेंगे और कोई भी अगर गलती हो जाती है ई वे बिल के प्रोविजन में तो आप उससे बच नहीं सकते हैं। इस चीज का आपको ध्यान रखना है। इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि कोई भी नॉन कंप्लायंस जो है वो आपको प्रॉब्लम में डाल देगा। एक बड़ी अमाउंट आपकी यहाँ पर टैक्स पेनल्टी भी चली जाएगी, जहां पर जीएसटी एग्जेम्प्ट है वहां पर भी आप फंस सकते हैं। इसी टाइप के काफी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। प्लेलिस्ट में जाकर आप जीएसटी के जजमेंट की लेटेस्ट वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सभी को उसका बेनिफिट मिल जाए। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो जरूर देखें। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।